ये वीडियो मैं कद्दू और पद्दू के लिए समर्पित करता हूँ कद्दू और पद्दू सबसे पहले समझाए कि कद्दू क्या है और पद्दू क्या है दरसल कद्दू वो है जो ऐसी ऐसी खवरें बनाते हैं ऐसी ऐसी खबरें करते हैं और कद्दू का सबजी कद्दू का साग बनाते हैं जिनका देश के डवलपमेंट से, देश के विकास से लोगों के विकास से, लोगों के दुखदर से दूर दूर तक कोई मतलब नहीं है कोई काम की वो न्यूज नहीं होती कोई काम की जानकार नहीं होती, उसको कद्दू कहते हैं, बिल्कुल सड़ा हुआ, बद्वुदार कद्दू, और पद्दू क्या होता है, पद्दू वो होता है, जो उस कद्दू को खा खा कर, पाद पाद कर, चारो तरफ खबर को फैलाते हैं, बद्दू को फैलाते हैं, वो पद्दू है ये दो कद्दू और पद्दू हमें साब ध्यान रखें आपकी जानकारी के लिए दुरस करने के लिए क्योंकि आपको कद्दू और पद्दू बहुत मिलेंगे आजकल बड़ा मौसम उनका पिछले 6-6 साल से चल दा है कोई मुझसे पूर्शता है आजकल क्या चल दा है तो पहले कहते थे फौक चल दा है अभी कद्दू पद्दू का मौसम चल दा है यानि कद्दू खा रहे हैं और पद्दू पाद रहे हैं उनका मौसम चल दा है पूरे देश में बदवू ही बदवू चाल तरफ हुई पड़ी है ये कद्दू और पद्दू का वीडियो मुझे इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि पिछले 6-7 साल से मैं कोई भी कद्दू की जो बदू है उसको नहीं देखता मेरे टीवी और अख़वार बंद पड़े हुए है टीवी तो लगबग खराब हो चुके हैं क्योंकि चला के देखे नहीं और अख़वार जो पुराने थे वो हमने बेचपास दिये नए अख़वार हम लाते नहीं विदेख कोई न कोई सुपर इंटेजेंट बड़ा ग्याता कोई डॉक्ठेट कोई इंटेलिजेंट कोई सुपर इंटेलिजेंट कोई कमाल का व्यख्ति जो अपने आपको ये कहता है कि मुझसे बड़ा कोई विचारक नहीं है वो कद्दू खाकर सोसल मीडिया पे पाता ही रहता है अपनी इंटेलिजेंस ही दिखाते रहता है उसको इतनी तमीज और इतनी अकल और इतना सैंस नहीं है कि अरे ये जो खबर है ये कद्दू है तो इसको खाके क्यों पात रहा है उसको फैलाता रहता है फैलाता रहता है कद्दू का काम करता रहता है कद्दू का काम क्या है कद्दू सब्जी बना के वो खिला देते हैं और लोगों से कहते हैं बस इसे पाते हैं पातने वाले पाते रहते हैं अरे तूं intelligent है तूं बुद्धिमान है तूंका कद्धू खाके क्यों पाद रहा है तो ये उनके लिए है जो उनका कद्धू खाके और यहां अपनी super intelligence है और सुपर अपना बुद्धी को दिखाते हैं और पात रहते हैं दरसल एक महिला बहुत ज्यादा मैंने देखी जो बड सजी धजी सी और उसकी चर्चा का विशा क्या था कद्दू ने जो कद्दू बनाया है उसको ध्रदल पा दे थी और अपना ऐसा बुद्धी दिखा ले थी कि जैसे सारी दुनिया की फिल्मों के इंडेस्टियों की कलाकारों की और जो लोग सुसाइड में मरे हैं या जिन पर और प्रत्राप्ट लगे हैं ज़ो द्रग वाले हैं उसकी जानकारी उससे है अपनी जानकारी नहीं है मैंने धीरे से पूछ लिया पांस मेने से सेल नहीं मिली कुई काज़़वाग़ी लिखके दिया किसी को घर कैसे चला रहे हैं? बडिभाएस ओ किया लगी कि हमने toi पैस आमादमी का हो रहा है नहीं किसानों का हो रहा है जो बिदल क्लास के लोग हैं, उनको कहीं ब्यापार्यूं चलने रहा है उधर जो बिमारी है वो बड़ती चले जा रही है बड़ती चले जा रही है जीडीपी है जो घटी चले जा रही है घटी चले जा रही है चाइना है जो लगबग 1000 किलोमेटर जमीन को हड़ा चुका है ये सारी बड़ी बड़ी जो चीजें हैं ये कद्दों को नहीं दिखाए दिती है, तरहसलिया कद्दों को सिर्फ कद्दु भी दिखाए दिता है सबसे कम नमबर में आने वाले सबसे इनका भी लोग या अगर जैसे वो कहते हैं कि आरक्षित लोग हैं तो मैं कहूंगा कि वो आरक्षण के आरक्षण के आरक्षण के आरक्षण के आरक्षण के आरक्षण के आरक्षित लोग उनकी भासा में वैसे तो आरशना के लोग बड़े intelligent होते हैं उनकी भासा में तो वो कुछ जानते नहीं उन्होंने कुछ सीका नहीं कलास में कभी गए नहीं बस ऐसी certificate ले आए कम नमबरों से पास होगे होंगे और कद्दू बना रहे हैं ये guaranteed है आप उनको चेक कले ना क्योंकि उनके पास में जो ने ethics सिकाए हैं जो टेक्टिक सिकाई है वो तो कहीं इस्तमाल होती नहीं तो ये कद्दू सारे दिन यही कच्रा बनाते रहते हैं और परोस्ते रहते हैं मेरी जो सिकायत है वो है intelligent पद्दू से आप उनका कद्दू क्यों खा रहे हो और उनका कद्दू खा के हमें क्यों सुंगा रहे हो आप अपने कद्दू को अपने घर में सुंगा हो अपने bathroom में रखो उसको फैला क्यों रहे हो क्यों अपना खा में खा का time खराब कर रहे हो रोका भी वैसे तो हम देखते नहीं मगर क्या है कि सोसल मीडिया पर जब हम उपर नीचे करते हैं तो पद्दूओं की खबरें आती है तो बड़ा अजीब सा लगता है अरे काय का इंटेलिजेंट है कैसा घड़ा है इतना नहीं समझ पाया है कि ये कद्दू की खबर है ये क् क्द्दों से ऐसी पद्द्दों को पहचानना सुरू करो उनको special नाम देना सुरू करो ये कद्दू है ये पद्दू है और इपल्द्दी है ये बड़ा तो पपजी खिलना च्छोड़ा पपजिए उसे कौन देख देखेगा लोग बेरोजगार हो रहे हैं उसकी खबर है कॉन निकालेगा वहाँ तो दिमाग चलता नहीं उसलायक है भी नहीं और बेकार की जिन न्यूज से सिर्फ टाइम स्टाइम होता हो लोगों ने पब जी खि समझो बात को कि इसे कौन चला रहा है कौन नहीं चला रहा है तो जब भी किसी पद्दू का पोश्ट आए तो एक बट खर्च कीजिए उसको कीजिए सरीमान पद्दू इस देश में बहुत समस्या हैं इस देश में भुकमरी है इस देश में वेरोजगारी है इस देश में किसान आत्मत्या कर रहे हैं इस देश में भष्चाचार बढ़ गया है इस देश में अत्याचार बढ़ गया है यहां जस्टिस नहीं मिल पा रहा है पैसा गिर गया है रुपिया गिर गया है तंखाय नहीं मिल लही है पेंसर नहीं मिल रही है, सरकारी डिपार्टमेंट बंद हो रहे हैं, बेचे जा रहे हैं, यहाँ बीबारी बहुत है, यहाँ सारी लोग अनपढ़ हैं, उनके पढ़ाने का कुछ है नहीं, यहाँ कुछ काम नहीं हो रहा है, जो काम हो रहा था वो खतम हो चुका है, आप आप इतने जादा बुद्धिमान नहीं है कि आप राश्ट्य सब्जेक्ट उठा सकें, देश के हितकी बात कर सकें, देश को आगे बढ़ाने की बात कर सकें, क्योंकि अगर कड़ू खाते रहेंगे और पाते रहेंगे तो यह गारंटी है कि आप पाकिस्तान से नीचे चले ज आज वहाँ रोकेट इस्टेसन बना, आज एक नया यात्री विमान बनाया, आज एक वहाँ पे नया हमने इस्ट्रक्चर बनाया, आज वहाँ पे एक नया सिटी बनाया, आज हमने वहाँ यह बिडिलिंग का इस्ट्रक्चर बनाया, आज यह टेक्नोलोजी बनाई, आज यह रोबोट बनाया, आज हमने अपने यहां गरीबी खतम कर दी, आज हमने अपने यहां बीमारियां खतम कर दी, आज हमारे यहां सारे लोग पड़ लिखके ग्रेजूट हो गए, आज हमने इतनी युनिवर्स्टियां खोल दी, आज हमारे यहां इतने ज़्यादा उद्योग ध हमारे यहां सब के अंदर दिदेश भक्ति है आप उनका उठा के देखिए वहां कद्दू नाम की चीज नहीं मिलेगी वहां जबजस चीजे मिलती हैं उनका न्यूजपेपर उनका टीवी उनका अकवार उनका सोसल मीडिया देखते लगता है कि यहां राष्ट बाद और विडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैटियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट क या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद तम्मं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी धम्मं मर्सेणं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी संगं सरेणं गच्छामी दोखियं पी सन्दम सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी दोखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी सन्दम सर्णं कच्छामी